तो ये अभी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं क्लास एट का जो यूनिट हमारा सिक्स ए जो है, यूनिट सिक्स ए हमारा है champion women. तो champion women के यहाँ पर जितने प्रकार के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, important most important questions, MCQ type के क्वेश्चंस, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यदि मैं हिंदी में कहूँ तो बहुविकल्पी प्रश्न जो है ना, जितने प्रकार के यहाँ पर प्रश्न बन सकते हैं, बहुत सारे यहाँ पर क्वेश्चंस अभी मैं इस वीडियो पर आपको मैं करवाऊंगा। अच्छी तरीके से एग्जाम की तैयारी करवा रहे हैं। तो सही वीडियो यदि आपको देखना है तो क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और आप लोग जो है सही वीडियो को सीरियली देख सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में भी जा करके देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पर शुरू करते हैं। यूनिट हमारा सिक्स ए जो है वह है champion women. तो किस प्रकार से प्रश्न जो है आपके परीक्षा में पूछे जाएंगे, सही प्रश्नों के बारे में इस प्रकार जिक्र होगी यहाँ पर अभी इस वीडियो पर। जैसे देखिए यहाँ पर आपका लिखा गया है read the passage and choose the correct option, मतलब यहाँ पर आपको जो ये पैसेज दिया रहेगा और पैसेज को आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद जो है ना इसके प्रश्नों के उत्तर आपको करना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर पैसेज आपका रहेगा। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए पैसेज का, पैसेज का, या फिर आप वीडियो को अभी पॉज कीजिए और अच्छी प्रकार से पढ़ लीजिए और फिर आप आगे देखिए। तो चलिए हम लोग अभी शुरू करते हैं, प्रश्नों को देखते हैं। देखिए ध्यान से आप लोग समझिए, यहाँ पर प्रश्न आपका क्या कहा गया, बहुत अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट है, सही प्रश्न है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए पहला यहाँ पर प्रश्न आपका आ गया, name the chapter from where this extract has been taken, मतलब ये चैप्टर जो है ना वे कहाँ से लिया गया है, ठीक है, मतलब ये चैप्टर जो है, ठीक है, ये चैप्टर जो है ना किस हमारा कहाँ से लिया गया है, तो ये आपका लिया गया champion women से। कहाँ से लिया गया है, champion women से। तो काफ़ी आसान प्रश्न था ये वाला, यानी कि इसका हमारा विकल्प संख्या तीन जो है ना वे हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन दो नंबर यहाँ पर कहा गया है, what have Indian women done to get recognition. देखिए रिकग्निशन मतलब क्या होता है, पहचान। क्या होती है, पहचान, मतलब हमारे भारतीय महिलाओं को, ठीक है, पहचान बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, मतलब पहचान बनाने के लिए क्या करना पड़ता है। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पर क्या है, पहला ऑप्शन लिखा है rise above the age old convention. इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब आपका होता है, देखिए एज ओल्ड कन्वेंशन, इसका मतलब आपका होता है सदियों पुरानी परंपराएं। तो सबसे पहले अपना पहचान बनाने के लिए, यहाँ भारतीय महिलाओं को पहचान बनाने के लिए, रिकग्निशन बनाने के लिए, मतलब पहचान बनाने के लिए क्या करनी पड़ती है, तो सबसे पहले जो ना सदियों पुरानी परंपराएं को तोड़नी पड़ती है। जैसे कि कुछ हमारे आजकल भी आपको गाँव में, ठीक है, देखने को आपको मिल सकता है, शहरों में भी किसी इलाकों में देखने को मिल सकता है कि जो रूढ़िवादी धारणा लेकर के चलते हैं, तो वैसा मानसिकता के लोग जो ना वे महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकते हैं, है कि नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो सबसे पहला बात है कि भारतीय महिलाओं को अपनी पहचान बनाने के लिए सदियों पुरानी परंपराओं को तोड़ना पड़ता है। तो ये बात आपका यहाँ पर बिल्कुल अच्छा बात है, मतलब उससे उठना होगा, अबव होना होगा, उन परंपराओं से आज आगे बढ़ना होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑप्शन नंबर ए भी यहाँ पर ए मतलब विकल्प संख्या वन, ठीक है, ऑप्शन नंबर वन भी इधर आपका सही है। चलिए सेकंड नंबर ऑप्शन को पढ़ लेते थोड़ा सा, ब्रेक द नॉर्म्स। देखिए नॉर्म्स मतलब क्या होता है, नॉर्म्स मतलब होता है मर्यादा।
तो बहुत सारे ऐसा भी चीज़ होता है जो कि उन उन मर्यादाओं से भी आपको आगे उठना पड़ता है अपनी पहचान को बनाने के लिए, ठीक है। तो ये वाला भी ऑप्शन आपका सही लग रहा है। ऑप्शन नंबर थ्री का यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखा है, set set aside the life of compromise and sacrifice. अब ध्यान समझिएगा, set aside set aside the life of compromise and sacrifice, इसका मतलब होता है समझौते और बलिदान का जीवन अलग रखते हुए, अलग भी रखना पड़ता है संविधान, मतलब कि समझौते और बलिदान। देखिए कंप्रोमाइज़ मतलब होता है समझौता और सेक्रीफाइस मतलब होता है बलिदान। तो इन सभी का जीवन अलग रखते हुए महिलाओं को आगे बढ़ना पड़ता है, है कि नहीं। तो यहाँ पर इस प्रकार से यदि हम सभी ऑप्शन को देखें, सभी विकल्पों को देखें, तो यहाँ पर सभी विकल्प आपका सही है। तो इस प्रकार से हमारा यदि मेन यहाँ पर क्वेश्चन मतलब ऑप्शन जो है ना वे आपका हो जाएगा option four all of these. देखिए ऑल ऑफ these मतलब क्या होती है, ऑल ऑफ these मतलब होता है इनमें से सभी। तो मतलब इनमें से सभी प्रश्न यहाँ पर, मतलब इनमें से सभी ऑप्शन यहाँ पर विकल्प आपका सही है, इस कारण से इसका हमारा यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन जो आपका सही हो जाएगा ऑल ऑफ these, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको मैं यहाँ पर समझा रहा हूँ ताकि आपको कोई परेशानी नहीं होगा। हालांकि यहाँ पर आपको आंसर भी बगल में दिख रहा होगा, लेकिन यदि आप एक बार समझ जाइएगा अच्छी अच्छी प्रकार से ना, तो आपको कोई भी दिक्कत होने वाला नहीं है। पर एग्जाम में आपको क्वेश्चन घुमा फिरा के किसी भी प्रकार से पूछा पूछा जा सकता है, तो आप लोग बनाने के लिए पूरा तरह से तैयार होंगे। यदि आप यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिए ताकि आपका यहाँ पर बेनिफिट होगा और वीडियो मतलब कि आपके पास आएगा तो देख पाइएगा, ठीक है। तो चलिए अगला देखिए, तीन नंबर क्वेश्चन को देख लीजिए। देखिए तीन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कहा गया है कि who has struggled for fulfilling her dream, मतलब कौन जो है ना स्ट्रगल करता है। स्ट्रगल, स्ट्रगल मतलब क्या होता है, स्ट्रगल देखिए कुछ मैं आपको वर्ड मीनिंग बता रहा हूँ तो वर्ड मीनिंग को आप लिखते चलिए कॉपी में, है ना, तो आपके लिए अच्छा होगा। देखिए स्ट्रगल्ड मतलब होता है संघर्ष किया, मतलब स्ट्रगल मतलब क्या होता है संघर्ष करना, ठीक है। स्ट्रगल लिखा गया पास्ट में तो संघर्ष किया। तो देखिए कौन जो है ना यहाँ पर संघर्ष करते हैं अपना फुलफिलिंग, फुलफिलिंग मतलब क्या होता है, फुलफिलिंग मतलब पूरा करना, हर ड्रीम मतलब उन उसका ड्रीम को, तो वे अपने ड्रीम को, अपने सपने को पूरा करने के लिए कौन स्ट्रगल कर रहे हैं। तो इस चैप्टर में आपने champion women में आपने पढ़ा है, चैप्टर का नाम क्या है, champion women. तो यहाँ पर आपने पढ़ा, यहाँ पर स्ट्रगल कौन कर रहे हैं, तो स्ट्रगल आपके कर रहे हैं इंडियन वुमेन, मतलब भारतीय महिलाएं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा विकल्प संख्या तीन यहाँ पर बिल्कुल सही है, कोई परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अगला अगला क्वेश्चन को अब मैं आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। तो ये रहा आपका अब यहाँ पर प्रश्न चार नंबर, ठीक है। तो देखिए चार नंबर यहाँ पर प्रश्न क्या कहा गया है, बहुत शानदार प्रश्न है, ध्यान से समझिएगा कि how have Indian women got recognition in the society. अब रिकग्निशन मतलब क्या होता है, रिकग्निशन मतलब होता है पहचान, तो लिख लीजिएगा इस वर्ड को रिकग्निशन, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है पहचान। सोसाइटी मतलब क्या होता है, सोसाइटी मतलब होता है समाज, ठीक है। देखिए तो अपना समाज में, अपना समाज में हमारे भारतीय महिलाओं को समाज में पहचान बनाने के लिए, ठीक है, क्या करना पड़ता है, तो बताइए। तो यहाँ पर आपका क्या होगा, by determination and courage, by determination and courage. अब देखिए डिटर्मिनेशन मतलब क्या होता है, डिटर्मिनेशन मतलब होता है, ध्यान दीजिएगा, डिटर्मिनेशन मतलब होता है दृढ़ संकल्प क्या होता है? दृढ़ संकल्प लिख लीजिएगा आप लोग, दृढ़ संकल्प, डिटर्मिनेशन मतलब क्या होता है? दृढ़ संकल्प, ठीक है, मतलब ठोस संकल्प, ठीक है ना, इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं। तो दृढ़ संकल्प मतलब होता है डिटर्मिनेशन। अब देखिए करेज मतलब क्या होता है? तो करेज मतलब होता है साहस, ठीक है। देखिए भारतीय महिलाओं को अपने समाज में रिकग्निशन यानी कि पहचान बनाने के लिए ना, तो पहचान बनाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है और क्या करना पड़ता है? साहस दिखाना पड़ता है, साहस करना पड़ता है, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो में यहाँ लिखा गया ना डिटर्मिनेशन एंड करेज, तो ये वाला आपका बिल्कुल यहाँ पर क्या होगा? सही होगा। तो विकल्प संख्या दो यानी कि ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर बिल्कुल आपका सही है। बहुत अच्छा। अगला प्रश्न देखिए चार पाँच नंबर है ना, देखिए पाँच नंबर भी यहाँ पर शानदार प्रश्न है, ध्यानपूर्वक आप लोग देखिए। देखिए पाँच नंबर प्रश्न है हमारा, the word which means same as bravery. देखिए ब्रेवरी मतलब क्या होता है? ब्रेवरी मतलब, ब्रेवरी मतलब सभी को तो यहाँ पर पता होगा ना, ब्रेवरी मतलब, ब्रेवरी मतलब होता है बहादुरी। क्या होता है? बहादुरी होता है। ब्रेवरी मतलब बहादुरी होता है, ठीक है। चलिए आप सबसे पहले विकल्प संख्या टू यानी ऑप्शन नंबर टू को देखिए। देखिए टिमिडिटी मतलब क्या होता है? टिमिडिटी मतलब होता है कायरता। क्या होता है? कायरता, या जिसको हम लोग डरपोक भी कहते हैं, ठीक है। टिमिडिटी मतलब होता है डरपोक या कायरता होता है। एक यहाँ पर लिखा गया आपका, आप यहाँ पर देखिएगा, एक लिखा कावर्ड्स। क्या लिखा है? कावर्ड्स। देखिए कावर्ड मतलब क्या होता है? कावर्ड्स मतलब होता है कायरता। कावर्ड्स मतलब क्या होती है? कायरता होता है। और यदि मैं इसका देखूँ वीकनेस, वीकनेस मतलब क्या होता है? कमजोरी। वीकनेस मतलब कमजोरी। लेकिन यहाँ पर क्या बोला था? देखिए क्वेश्चन को आप फिर से देखिए, the word which means same as bravery, मतलब ब्रेवरी के, ब्रेवरी जैसा वर्ड, मतलब ब्रेवरी के समान वर्ड, मतलब ब्रेवरी का ही, ब्रेवरी को दूसरा इंग्लिश वर्ड में हम लोग क्या कह सकते हैं? इसको कह सकते हैं करेज। करेज मतलब क्या होती है? करेज मतलब होता है साहस, है कि नहीं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? पाँच नंबर का ऑप्शन नंबर वन इधर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। बोलिए आपको समझ में आ गया? बहुत अच्छा। अब देखिए फिर हम लोग यदि यहाँ पर देखें तो अगला यहाँ पर फिर से हमारा पैसेज है और इस पैसेज को आपको पढ़ना है और पैसेज को पढ़ने के बाद आपको क्वेश्चन का आंसर करना है। और देखिए बहुत आसान है, यह पैसेज आप लोग अपना पढ़ सकते हैं, वीडियो को पॉज करके आप लोग पढ़ लीजिए या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप लोग बाद में पढ़ लीजिएगा। चलिए बहुत अच्छा, अब हम लोग प्रश्नों को देख लेते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर अब देख सकते हैं हमारा पहला प्रश्न यहाँ पर आ गया पैसेज के बाद, ठीक है। तो पैसेज के बाद यहाँ पर पहला प्रश्न जो है ये आपका कहा गया हु इज साक्षी मलिक। देखिए साक्षी मलिक कौन है? तो साक्षी मलिक जो है वे हमारे कौन है? रेसलर है। कौन है? रेसलर। तो रेसलर कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर थ्री में। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। रेसलर मतलब क्या होता है? रेसलर मतलब होता है पहलवान, जो रेसलिंग करते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे क्या हो जाएगा? रेसलर, मतलब यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। साक्षी मलिक कौन है? रेसलर है। चलिए बहुत अच्छा, अगला प्रश्न देखिए दो नंबर, ध्यान से समझिएगा। देखिए दो नंबर क्वेश्चन आपका क्या कहा गया है? What was her father's occupation. ठीक है, हर फादर मतलब यहाँ पर हर मतलब किसका बात कहा गया है? हर मतलब साक्षी मलिक का बात कहा गया है यहाँ पर, क्योंकि साक्षी मलिक के बारे में ऊपर में हमने प्रश्न देखा है कि नहीं, और पैसेज भी यहाँ पर आपने पढ़े होंगे। तो what was her father's occupation, मतलब साक्षी मलिक के पिताजी का जो ऑक्यूपेशन क्या था, ठीक है, ऑक्यूपेशन क्या था? तो उसका ऑक्यूपेशन था बस कंडक्टर। क्या था? बस कंडक्टर। मतलब उनके पिताजी कौन थे? एक बस कंडक्टर थे, बस कंडक्टर थे। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा इसका? बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत अच्छा, आप लोग शानदार तरीका से यहाँ पर सीख रहे हैं अभी। चलिए देखिए तीन नंबर, देखिए यहाँ पर प्रश्न क्या कहता है हमारा। तीन नंबर प्रश्न है हु वाज साक्षी's कोच। ठीक है, साक्षी's कोच, कोच मतलब आपको पता है क्या होता है? कोच मतलब होता है जैसे कि जो इनको सिखाता है, जो ट्रेनिंग दे, जो मतलब इनको ट्रेंड करता है, ठीक है, उनको हम लोग कहते हैं कोच। ठीक है, कोच कहते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है हु वाज साक्षी's कोच, मतलब साक्षी के कोच कौन थे? तो साक्षी के कोच कौन थे? वे थे ईश्वर दहिया। कौन थे? ईश्वर दहिया। बहुत आसान प्रश्न है ये वाला भी, जो कि आप लोग किताब में जरूर पढ़े हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ईश्वर दहिया हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत आसान प्रश्न था, साक्षी मलिक के बारे में आपने जाना। तो साक्षी मलिक के पिताजी की ऑक्यूपेशन क्या था? सो तो आपको मैंने बताया बस कंडक्टर, है ना। साक्षी मलिक कौन है? तो साक्षी मलिक एक रेसलर हैं, ठीक है, ये भी आप लोग समझ गए। और साक्षी मलिक के कोच का नाम क्या है? तो इसके कोच का नाम है, कोच के नाम क्या थे? इसका कोच का नाम थे ईश्वर दहिया। चलिए बहुत अच्छा, अगला प्रश्न देखिए चार नंबर। देखिए चार नंबर यहाँ पर प्रश्न आपका आ गया कि साक्षी मलिक, साक्षी मलिक बिलोंग टू, साक्षी मलिक जो है कहाँ से बिलोंग करते थे? तो साक्षी मलिक हरियाणा से। कहाँ से? हरियाणा से। तो इस प्रकार हमारा ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए अधिकतर जो हमारे रेसलर सब होते हैं ना, वे हरियाणा के ही होते हैं। मैंने तो अधिकतर देखा है हरियाणा तरफ के, ठीक है। तो यहाँ पर जो वे क्या हो जाएगा? साक्षी मलिक बिलोंग टू, साक्षी मलिक कहाँ के, कहाँ के थे? तो वे हरियाणा के थे। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर फोर इसका क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत अच्छा। चलिए अगला प्रश्न आपको मैं बताता हूँ, देखिएगा ध्यानपूर्वक। देखिए यहाँ पर आपका आ गया पाँच नंबर प्रश्न, और यहाँ पर क्या कहा गया है? यहाँ पर कहा गया है at what age did she begin her training. ठीक है, मतलब यहाँ पर जो है ना बताया गया है कि उन्होंने जो है, उन्होंने कब से जो है ना अपना ट्रेनिंग स्टार्ट किया। देखिए सिर्फ बारह साल की जब एज की थी ना, तब से इन्होंने जो है अपना ट्रेनिंग स्टार्ट कर देती है। मतलब आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे क्या है, at what age did she begin her training, तो वे कितने सालों से, कितने साल जब थे तब से स्टार्ट कर देती है? तो बारह साल से ही प्रैक्टिस करना शुरू कर देती है, ट्रेनिंग करना शुरू कर देती है। किसकी? रेसलिंग की, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन का इधर ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत अच्छा। चलिए और भी यहाँ पर प्रश्न है, इसको भी हम लोग जल्दी जल्दी देख लेते हैं, अच्छी प्रकार से आपको मैं बता रहा हूँ। देखिए चलिए देखिए, तो यहाँ पर आपका प्रश्न आ गया और यहाँ पर क्या बोला गया, answer the following questions by choosing the correct option. ठीक है, मतलब यहाँ पर आपको क्या करना है, क्वेश्चन कुछ है और इस क्वेश्चन का आपको आंसर करना है, जो सो विकल्प सही है उस विकल्प को आपको चूज करना है। ठीक है, चलिए पहचानना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा शानदार प्रश्न है और यहाँ पर चलिए, तो ये आपको साफ साफ दिख रहा है यहाँ पर प्रश्न। यहाँ पर क्या है, हु इज़ मैरी कॉम. ठीक है, मैरी कॉम कौन है? मतलब इस किताब में जो ना अधिकतर हमारे खिलाड़ियों, भारतीय महिला खिलाड़ियों की जिक्र का जिक्र किया गया है, है ना।
तो झारखंड के बहुत सारी फिर महिला खिलाड़ी है जो कि आप लोग यहाँ पर पढ़े हैं। तो who is Mary com? तो मैरी कॉम कौन है? तो मैरी कॉम जो है ना, वे कौन है? बॉक्सर है। मैरी कॉम कौन है? बॉक्सर है। बॉक्सर मतलब क्या होती है? बॉक्सर मतलब होता है मुक्केबाजी, ठीक है। तो बॉक्सर को बॉक्सर ही हालांकि हम लोग अधिकतर जगह पे जानते हैं, लेकिन इसको हम लोग मुक्केबाजी भी कहते हैं हिंदी में। तो ये आपका क्या होता है, एक नंबर के इधर हमारा चार नंबर विकल्प जो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, जहाँ पर लिखा है बॉक्सर। चलिए बहुत अच्छा। टेनिस प्लेयर मतलब तो आप लोग जानते हैं ना, टेनिस प्लेयर क्या होता है? टेनिस प्लेयर जो टेनिस खेलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिखा है? यहाँ पर लिखा है आर्चर। आर्चर मतलब क्या होता है? आर्चर मतलब क्या होता है? आर्चर मतलब होता है धनुष से बाण चलाने वाला, ठीक है। और शूटर मतलब क्या होता है? शूटर मतलब होता है गोली चलाने वाला। तो इस प्रकार से तो हमारा मैरी कॉम कौन है? तो मैरी कॉम एक बॉक्सर है। कौन है? बॉक्सर, मुक्केबाजी, ठीक है। चलिए, तो इस प्रकार से हमारा option number, question number one का ऑप्शन नंबर फोर इधर क्या हो गया? बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही हो गया। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन नंबर टू। तो ये रहा आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पर क्या कहा गया? What is Produnova, ठीक है। तो प्रोडोनो, प्रोडोनोवा क्या है? प्रोडोनोवा देखिए एक प्रकार का ना ये नियम है, ध्यान से आप लोग समझिएगा। प्रोडोनोवा क्या है? अब चलिए ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर थ्री को आप पढ़िए ध्यान से। A type of artistic gym gymnastic vault, ठीक है। तो ये आपका प्रोडोनोवा जो है, प्रोडोनोवा जो है वे क्या है? प्रोडोनोवा एक प्रकार का हमारा आर्टिस्टिक मतलब कला, कलात्मक, आर्टिस्टिक मतलब क्या होता है? कलात्मक, कलात्मक होता है, जिम्नास्टिक वोल्ट है। ये क्या है? कलात्मक जिम्नास्टिक वोल्ट है। तो इसको हम लोग कहते हैं प्रोडोनोवा। क्या कहते हैं? प्रोडोनोवा कहते हैं। तो इस प्रकार से हमारा ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या होगा? बिल्कुल सही हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री नंबर, मतलब क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, शानदार प्रश्न है। यहाँ पर क्या कहा गया है? देखिए शानदार पे यहाँ पर प्रश्न है, कहा गया है who is the first Indian women to win an Olympic medal in badminton, ठीक है। तो सबसे पहला यहाँ पर भारतीय महिला बताना है जिन्होंने ओलंपिक मेडल जीता था। ओलंपिक मेडल किसमें? तो बैडमिंटन में। तो किसने बैडमिंटन, बैडमिंटन में किसने जीता था सबसे पहला ओलंपिक मेडल? तो वे पीवी सिंधु ने। किसने? पीवी सिंधु ने। तो इस प्रकार हमारा ऑप्शन नंबर टू में लिखा है ना पीवी सिंधु, ये आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा यहाँ पर सही हो जाएगा। बहुत अच्छा शानदार यहाँ पर प्रश्न आप लोग भी, आप लोग भी समझ रहे हैं बहुत अच्छी प्रकार से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर क्या कहा गया है? क्वेश्चन नंबर फोर आपका है to which state, to which state does Sum, Sumrai Tete belong, ठीक है। सुमराय तेते जो है ना कहाँ से बिलोंग कर रहे हैं? तो सुमराय तेते हमारे झारखंड की है, झारखंड की। ऑप्शन नंबर टू यहाँ इधर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा झारखंड, ठीक है। चलिए सुमराय तेते कहाँ की बिलोंग कर रही है, कहाँ से है? तो वह झारखंड से है, झारखंड याद रखना आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, ध्यानपूर्वक देखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पर क्या कहा गया है? Which award was awarded to Sania Mirza, मतलब सानिया मिर्जा को कौन सा अवार्ड दिया गया था? तो सानिया मिर्जा को दिया गया है अर्जुन अवार्ड, जो कि खेल, खेल के, खेल में दिया जाता है ना, खेल रत्न पुरस्कार है ये वाला अर्जुन अवार्ड, तो ये वाला दिया जाता है, खेल के जगत में दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर which award which award was awarded by awarded to Sania Mirza, ठीक है, awarded to Sania Mirza, which which award was awarded to Sania Mirza, ठीक है ना। मतलब सानिया मिर्जा को कौन सा अवार्ड दिया गया था, तो वह दिया गया था अर्जुन अवार्ड। कौन सा अवार्ड? अर्जुन अवार्ड। कौन सा अवार्ड? अर्जुन अवार्ड दिया गया था। किसे दिया गया था? सानिया मिर्जा को। तो इस प्रकार फाइव नंबर का ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया, बिल्कुल सही हो गया। ऑप्शन नंबर वन इधर क्या हो गया, सही हो गया। चलिए बहुत अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर है, when did Sania Mirza start playing, मतलब सानिया मिर्जा जो कब से खेलना शुरू कर देती है, तो सानिया मिर्जा जो है at the age of five, मतलब ये पाँच साल से ही शुरू कर देती है खेलना, ठीक है। पाँच साल से ही, जब पाँच साल की जब होती है ना रहती है, तभी ये पाँच साल से ही खेलना शुरू कर देती है। तो इस प्रकार हमारा सिक्स नंबर का ऑप्शन नंबर थ्री क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा, at the age of five, है ना। इस प्रकार सिक्स नंबर तक हो गया। बहुत अच्छा अच्छा यहाँ पर प्रश्न था। चलिए और भी यहाँ पर प्रश्न है जो कि आप लोग यहाँ पर ध्यानपूर्वक देखिए। चलिए देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन आपका है कि how many title and award and awards has Sania Mirza won. तो सानिया मिर्जा ने, सानिया मिर्जा जो है ना वे हमारा forty one W T A और हमारा एंड फोर जो है I T F, ये आपका जीता गया है, ठीक है। किन्होंने जीता है? सानिया मिर्जा ने। तो फिर से आप लोग ध्यान दीजिए, फिर से देखिए सानिया मिर्जा ने ये सब अवार्ड जीते हैं, ठीक है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर थ्री को देखिए, यहाँ पर क्या बोला गया है, ऑप्शन नंबर थ्री में आपका है forty one W T A and four I T F. तो ये जो है ना, ये उन्होंने इतना सारे पदक उन्होंने जीता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर एट है the the Phogat the Phogat sister are associated with, मतलब फोगाट सिस्टर जो है ना वे हमारा किससे बिलोंग करते हैं, एसोसिएटेड मतलब क्या होता है, संबंधित, मतलब संबंधित है। किससे संबंधित है? फोगाट सिस्टर, आपने पढ़ा है फोगाट सिस्टर जो है ना वे किससे संबंधित है, वे लोग हरियाणा की थी, है ना, हरियाणा की। तो वे किससे संबंधित है, वे हैं रेसलिंग से। बहुत अच्छा, आपको मैंने बताया हरियाणा के अधिकतर लोग क्या होते हैं, रेसलर, पहलवान होते हैं ना, तो ये रेसलिंग से संबंधित है, भारतीय महिला है, ठीक है। तो रेसलिंग, ये रेसलिंग मतलब क्या होता है, रेसलिंग मतलब होता है, क्या होता है रेसलिंग मतलब, रेसलिंग मतलब होता है कुश्ती, है ना। चलिए तो यहाँ पर क्या हो गया, the the Phogat sister are associated with, तो किससे संबंधित है, रेसलिंग से संबंधित है। बहुत अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर क्या कहा गया है, क्वेश्चन नंबर नाइन है who won the silver medal, who won the silver medal at the 2016 summer Olympic in shot put. देखिए शॉट पुट आपने सुना है क्या होता है, शॉट पुट मतलब होता है गोला फेंक। क्या होता है, गोला फेंक, ठीक है ना। तो गोला फेंक में जो हमारा 2016 में summer Olympic in shot put, तो यहाँ पर जो ना सिल्वर मेडल जीता था। तो किसने सिल्वर मेडल जीता था, यानी गोला फेंक में, तो गोला फेंक में सिल्वर मेडल जीता है दीप दीपा मलिक। तो दीपा मलिक ने क्या किया है, 2016 में समर ओलंपिक में, समर मतलब क्या होती है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में उन्होंने जो है गोला फेंक में सिल्वर मेडल जीती थी, है ना। तो इस प्रकार हमारे क्या जगह ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही जगह, जो कि क्या जो कि हमारा दीपा मलिक, क्या है, दीपा मलिक, वेरी गुड। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर क्या कहा गया, ध्यानपूर्वक आप लोग पढ़िए। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा Gopichand, Gopichand was the coach of. देखिए गोपीचंद किसके कोच हैं, तो गोपीचंद हमारा कोच जो किसके थे बाबू, तो गोपीचंद जो कोच थे वे पीवी सिंधु के कोच थे। किनके कोच थे, पीवी सिंधु के। तो यानी क्या हो जाएगा यहाँ पर, पीवी सिंधु हो जाएगा, जो कि बहुत आसान पीवी सिंधु के मैंने बारे में आपको मैंने बताया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का इधर हमारा ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा, बिल्कुल सी हो जाएगा। चलिए बहुत अच्छा, अगला प्रश्न देखिए ग्यारह नंबर, और ये यहाँ पर प्रश्न अभी अंतिम प्रश्न है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, इस चैप्टर में अभी इतना ही प्रश्न है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, the full form of ITF. देखिए आईटीएफ का फुल फॉर्म बताइए, बहुत आसान है। आईटीएफ का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। क्या होती है, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। तो IT, ITF का फुल फॉर्म फिर से बोलिए, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन, है ना। तो आईटीएफ का फुल फॉर्म क्या हो गया, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन। तो इस प्रकार आपको याद कर लेना है आईटीएफ का full form international tennis federation, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आपको मैंने करवा दिए। बस तब अभी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।